कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो ये मैंने जो कान्हा जी के लिए स्वेटर लगाई हुई है और इसमें देखिए यहाँ से इसमें बाजू के लिए भी बनाया हुआ है, तो किस तरह से ये बनाया हुआ है आइए बताती हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें क्या किया हुआ है, ये देखिए आप देख सकते हैं, इसमें मैंने फंदे डाले हुए हैं। तो कितने फंदे डाले हुए हैं, इसमें मैंने तीस फंदे डाले हुए हैं, जिसमें हल्का सा इसमें बॉर्डर भी बनाया हुआ है। और उसके बाद सबसे पहले मैंने यहाँ तक जो है, जहाँ तक जो मैंने इसमें देखिए ये बाजू के लिए छोड़ा हुआ है, यहाँ तक मैंने सारा पूरा पूरा बराबर लिया हुआ है। इसमें जो बुनाई की हुई है एक बराबर की हुई। उसके बाद जो मैंने यहाँ से मैं ये देखिए यहाँ से धागा धागा निकाल लेती हूँ यहाँ से इस तरह से। यहाँ पर मैंने सबसे पहले यहाँ यहाँ तक तो तीनों पल्लों को जो बराबर लिया हुआ है। उसके बाद मैंने सबसे पहले बैक के पार्ट को इसकी बुनाई की हुई है। कम से कम इसमें मैंने जो है छः सात सिलाई ली हुई है। और बॉर्डर तो बिल्कुल सिंपल बनाया हुआ है, इसमें दो फंदे सीधे लिए हुए, दो फंदे उल्टे लिए हुए। और उसके बाद जो मैंने जब मैंने इसे तैयार कर दिया, उसके बाद मैंने इसे यहाँ से तैयार किया। और जितना मुझे इसमें होल चाहिए था बाजू के लिए उतना रखकर उसे प्रिपेयर कर दिया। यानी कि छः छः सिलाई यहाँ से ली हुई है तो छः यहाँ से ली हुई है। और ये देखिए यहाँ से फिर यहीं से स्टार्ट किया हुआ है। देखिए मैं इसे निकाल ले निकाल रही हूँ इस तरह से। ये देखिए मैंने यहाँ से ये जो ये स्टार्ट किया हो तो किस तरह से स्टार्ट किया हो आइए अभी मैं बताती हूँ। ये फंदे मैंने ये देखिए यहाँ से निकाल दिए। मैं ट्राई कर रही, इसे पूरा बना रही थी, सोचा इसकी एक वीडियो बना लूँ। तो सबसे पहले ये देखिए ये फंदे मैंने इन इन फंदों को जो मैंने सिलाई में डाल देना है इस तरह से। और इसमें जो है जो जो मैंने इसमें पाँच छः सिलाई है जो है दोनों साइड से ली हुई है सेम उसी तरह से इसमें भी मैंने पाँच छः सिलाई है जो है ले लेनी है। उसके बाद जो है पूरी स्वेटर को अच्छे से बनाना है। ये देखिए अब जो मैंने इसमें यहाँ ही से इस सेम उसी तरह से बनाना है जैसे जो दूसरी साइड से बनाया है। धागे को इसमें किस तरह से अटैच करना है, इसे ये देखिए इस तरह से डबल ले लेना है, कोई गांठ भी नहीं डालनी है इसमें। और इसे जो है इस तरह से ऊपर को इसमें ऐसे रखा इसे और दूसरी साइड को पलटी मारी, ये देखिए इस तरह से। अब दूसरी साइड को जब हम चाहेंगे तो इस धागे को इस तरह से ऊपर को करेंगे और इस तरह से डालेंगे और ये दो फंदे जो हम पीछे की तरफ को इस तरह से ले लेंगे और दो फंदे हम आगे की तरफ को लेंगे। इस तरह से हम पूरी छः सिलाइए इसमें ले लेंगे। ओके, इस तरह से हमने बिल्कुल बराबर कर दिए और इनमें होल भी एक बराबर हो गए इसमें बाजू के लिए। अब हमने इसमें क्या करना है ध्यान से देखिएगा। अब जो हमने इसमें जो है सबसे पहले जो हमने इसमें इसमें जो है, जो हमारे इसमें जो है तीस फंदे हैं तो उसमें हमने पंद्रह फंदे कर देने हैं, यानी कि गले के लिए बिल्कुल कम करना है। तो हम ये हम इसमें उल्टे सीधे का ध्यान रखना है, ये हमारी उल्टी साइड है तो उल्टी साइड में ये जो डबल है इनको हम सिंगल कर देंगे, क्योंकि हमने दो फंदे सीधे लिए हुए हैं, दो फंदे उल्टे लिए हुए हैं, तो अब हमने इसमें सिंगल सिंगल कर देना है। और ऐसी सिलाई है हमने इसमें जो है तीन चार पाँच छः और ले लेनी है। इससे जो हमारा जो है कम्प्लीटली कोटी जैसी बन जाएगी कान्हा जी के लिए। इस तरह से पूरे में जो हमने ऐसा ही करना है, डबल इस तरह से। और ये देखिए ये भी डबल है तो इसका भी हमने इस तरह से डबल ही ले लेना है। इस तरह से हमने इसमें छः सिलाई ले ली है और ये हमारा एक फंदा उल्टा एक सीधा है। अब हमने जो ये देखिए हमारा स्वेटर जो पूरा तैयार हो चुका है और हमने इन फंदों को जो बिल्कुल इस तरह से बंद करना है। तो किस तरह से बंद करना है, हमने डबल डबल दो फंदे लेने इकट्ठे और इन्हें इनका एक बनाना है और फिर इस फंदे को फिर इसी में डाल देना है और फिर दो फंदों को फिर सिंगल एक कर देना है और ये फंदा फिर इसी सिलाई में चला जाएगा। इसी तरह से हमने पूरा इसे बंद कर देना है। इससे जो बड़े ईजिली तरीके से जो ये हमारा ये देखिए स्वेटर बंद हो जाएगा। दो ही फंदे लेने हैं, दो से ज़्यादा नहीं लेने हैं। दोनों फंदों को ये देखिए सिंगल कर देना है। इसको इसमें डालकर फिर दो फंदों को सिंगल इस तरह से बनाना है। इस तरह से बड़े इजी तरीके से कान्हा जी की जो है स्वेटर हमारी तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं जो है मैं आपको हर प्रकार की वीडियो शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, ताकि जो मैं आपको इससे भी और अच्छी वीडियो शेयर कर सकूँ। ये देखिए हमारी ये पूरा प्रिपेयर हो गया। इस तरह से आप देख सकते हैं कान्हा की जो है एक ड्रेस के ऊपर जो है आप जो है इसमें स्वेटर डाल सकते हैं। जो इसमें पहले जो पुरानी स्वेटर इस तरह से बनाई हुई है मैंने इसमें, जो बिल्कुल ये देखिए इजी तरीके से हमारे को खोलने में बिल्कुल इजी है। और अब अब आप इसे भी बिल्कुल इजी तरीके से बना सकते हैं, पहना सकते हैं। आप चाहे तो इसमें जो है टिच बटन भी लगा सकते हैं इस तरह से। ये देखिए हमारे को कोई प्रॉब्लम भी क्रिएट नहीं होगी इसमें कान्हा जी के लिए। और सर्दी के लिए तो बहुत ही अच्छी रहेगी ये स्वेटर। इसमें आप आगे से जो है इसमें टिच बटन भी लगा सकते हैं। ये जो है बिल्कुल मीडियम साइज का काना है। और इस तरह से यहाँ पर हम जो है इसमें एक हुक या कुछ भी लगा लेंगे। ये देखिए आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।